जारखन में पूर्ध मुख्यमंत्री हेमन सुरेन की गिरिफतारी के बाद से प्रदेश में सियासी हलचल तेज हो गई है। भारतिय जिन्ता पार्टी जहां पूरी तरह से एक्टिव हो गई है वहीं जामूमों के साथ उनके सहींगी दल अपने विधायकों को तूटने से बचाने में जुट गए हैं। इस बीच होने वाले मुख्यमंत्री चमपई सुरेन ने कहा कि हम लोग ही सरकार बनाएंगे क्योंकि हमारे पास प्रयाप्त विधायकों का समर्थन है। वहीं इन गहमा गहमी के बीच अब सवाल उठ रहा है कि जारखन में अब आगे क्या होने वाला है। चलिए पांच पॉइंट में आपको आसान भाशा में इस वीडियो में बताते हैं। विधायक दल का नेता चुना गया पर शपत नहीं हुई। जारखन में चमपई सुरेन विधायक दल के नेता तो चुन लिये गए हैं लेकिन अब तक शपत ग्रहन नहीं हुआ है। हाई कोर्ट से सुप्रीम कोर्ट में पहुँच गया है। वहीं इस बीच हीमन सुरेन ने भावक वीडियो भी जारी किया है। उन्होंने कहा कि E Д की ग्रिफतारी की मुझे कोई चिंता नहीं है। उन्होंने कहा कि मैं शीबू सुरेन का बेटा हूँ, संघर्ष हमारे खून में है, हम संघर्ष करेंगे और जीतेंगे आगे उन्होंने कहा कि मुझे उस मामले में गिरिफतार करने का फैसला किया गया है, जिनका मुझसे कोई सम्मंध नहीं है भाजपा क्या कह रही है? भी कुछ नहीं कहा जा सकता है बाबुलाल मरांडी ने साधा निशाना बाबुलाल मरांडी ने कहा कि 27 जनवरी की रात हेमन सुरेन जी निजी यात्रा पर दिल्ली कि इन लोगों से मिलने प्रयास में आये थे जब किसी ने घास नहीं डाला तो मुख्यमंत्री पद की मर्याद नहीं राजभवन पर टिकी हुई है राजभवन में अब चमपई सोरेन को विधायकों के समर्थन वाला पत्र सौपना पड़ सकता है या नहीं तो फ्लोर टेस्ट के लिए भी जाना पड़ सकता है